हालेलुया। पास्टर जी, सिस्टर गीता लुधियाने ਤੋਂ ਆਈ ਆ।
जय मसीह की पापा जी, मम्मी जी जय मसीह की। पापा जी मेरे बाथरूम होता था 45 साल से। मैं बहुत परेशान थी और मुझे बहुत शर्मिंदी होती थी। मैं कहीं भी जाती थी वहाँ भी बाथरूम हो जाता था। रात में सोती थी 3-4 बार हो जाता था। मैं उसी टाइम उठकर नहाती थी, बहुत गंदी बदबू आ रही थी। और मैं हॉस्पिटल में गई, मैं अपनी ऑपरेशन कराने, मैं वहाँ भी बाथरूम कर दी हॉस्पिटल में। वहाँ सब लोग बोलने लगा मुझे कि तू यहाँ बाथरूम कर दी, तुझे शर्म नहीं आती है। पर मैं की करे, मैं मजबूर थी। मुझे दुष्ट आत्मा ने बाथरूम कराती थी जंगल से ले जाकर, मुझे लेकर जाती थी जंगल में, बोलती थी तू चल मेरे नाल, मैं तुझे बाथरूम कराती हूँ। तो मैं जाती थी, दुष्ट आत्मा ने जंगल में ले जाकर और साइड में बोलती थी यहाँ बैठ, तू यहीं कर ले। तो मैं वहीं बैठ के करती थी और मैं बिस्तरे पर करती थी।
अच्छा, लगातार आप बिस्तर पर बाथरूम करते थे।
हाँ जी पापा जी,
कितने साल से आप बिस्तर पर बाथरूम करते थे?
45 साल से।
जब से आप पैदा हुए हैं, बचपन से आप बिस्तर पर बाथरूम कर रहे थे।
हाँ जी, हाँ जी।
इसके कारण क्या शर्मिंदगी थी? कि आपके घर वाले या लोग कहाँ कहाँ आपको क्या क्या दिक्कत आती थी?
मुझे सब बोलता था, बच्चे भी बोलता था मम्मी तू बच्ची है, तू बाथरूम कर देती है बिस्तर पर। तो मैं बच्चे से बोलती थी मैं की करें, मैं बहुत मजबूर हूँ, मुझे बाथरूम हो जाता है कब मुझे पता नहीं लगता था।
और दुष्ट आत्मा आपको जंगल में ऐसे ले जाती थी और वहां पर सपने में आपको बोलती थी यहाँ पर बाथरूम कर, और आपका बिस्तर पर ही तब सपने में सोए हुए वो बाथरूम निकल जाता था।
हाँ जी, हाँ जी,
और दुष्ट आत्मा इसी तरह आपको दबाव डालती रही और असल में आपका उसी टाइम बाथरूम निकल जाता था। और बचपन से ही आपको ये शर्मिंदगी का आप सामना कर रहे थे और सब आपका मजाक उड़ाते रहते थे, आपकी बेइज्जती करते रहते थे।
हाँ जी,
और आप अपनी बॉडी में बहुत, आपकी बॉडी में स्मेल आती थी, क्योंकि जब कितने आप दिन में कितनी बार मतलब कितने कितने दिन के बाद बाथरूम निकलता था, आप बता सकते हो?
जी, हाँ जी।
कब कब?
कभी कभी लगातार हो जाता था, कभी कभी 2 दिन, कभी 3 दिन, यही बीच लगता था।
अच्छा, कभी 2-3 दिन निकल के होता था और कभी लगातार होता रहता था।
हाँ जी, जी,
और जब लगातार 45 साल से एक व्यक्ति बिस्तर पर ही वॉशरूम करता जा रहा है और वो एक दुष्ट आत्मा के कारण, तो आप समझ सकते हैं बॉडी में लगातार लिखा है यहाँ पर आपके स्मेल आती थी बॉडी में।
जी।
ओके, जब आपको बॉडी में स्मेल आती थी। अच्छा, यहाँ पर लिखा है आप रात को भी उठ उठ के नहाना आपको पड़ता था।
मैं
क्यों नहाना पड़ता था रात को?
वो मुझे गंदी बदबू आती थी तो मैं नहाने चली जाती थी जितने बार होता था।
ओ चीज, आप समझ पा रहे हैं प्रॉब्लम को? आप सोते भी नहीं थे, क्यों? डर के कारण। क्यों डर आपको लगता था?
मैं डर से नहीं सोती थी कि फिर बाथरूम हो जाएगा।
अच्छा, जहीं भी अगर आप किसी जाते भी है या घर में भी कई बार आपको डर जाते थे ये सिस्टर कि अगर मैं सो गई दिन में तो ये डर के मारे कई वक्त सोते भी नहीं थे कि यहाँ पर मुझे बाथरूम आ जाएगा। सोचो आप रिश्तेदारी में गए और डर लग रहा है अगर ये सो गई तो सपने में बाथरूम आएगा, दुष्टात्मा वो कार्य करेगी। वो एक बंधन बन चुका था, बार बार एक कार्य करने वाला।
ਪਾਸਟਰ ਜੀ, ਸਿਸਟਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਮੀਨਸ ਇਹ ਕਦੇ ਵੀ ਮਤਲਬ 45 ਸਾਲ ਤੋਂ ਪਾਸਟਰ ਜੀ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦੇ ਘਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਸੀ। ਔਰ ਪਾਸਟਰ ਜੀ, ਅਗਰ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਇਹ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਬਿਸਤਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਗਿਰ ਗਿਆ। ਇੰਨਾ ਇਹ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪਾਸਟਰ ਜੀ। ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਇਸੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਏਜ ਇੰਨੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ, ਮੈਂ ਕੀ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸੂੰਗੀ। ਮੀਨਸ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਸਬੈਂਡ ਵੀ ਪਾਸਟਰ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਵੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਮਜ਼ਾਕ ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀ ਪਾਸਟਰ ਜੀ।
सिस्टर, जो आप शर्मिंदगी में थे ना कि हाँ अगर कोई बाथरूम आप कर भी देते थे कहीं रिश्तेदारी में तो आप बताते थे नहीं ये पानी गिरा हुआ है। अच्छा, इस प्रॉब्लम के कारण बार बार आपको प्रॉब्लम आ रही थी क्योंकि दिन में भी बिस्तर पर बाथरूम हो जाता था। अच्छा, दिन में भी हो जाता था।
हाँ जी।
ओ जीसस, कैसे पता चला आपको AurChurch के बारे में?
फिर हमारे पड़ोसी ने हमें बताया कि AurChurch में चलो हमारे साथ। फिर हम यहाँ पर AurChurch में आए 4 जुलाई को, 2 महीने हो गए हम लोगों को। फिर 18 जुलाई को पास्टर जी ने घोषणा की कि बिस्तर पर बाथरूम करने वाली स्पिरिट आपको छोड़कर जा रही है।
हर बिस्तर पर बाथरूम करने वाली आदत ये स्पिरिट आपको छोड़ के जा चुकी है। हर बिस्तर पर बाथरूम करने वाली आदत ये स्पिरिट आपको छोड़ के जा चुकी है। Right now in the name of Jesus, आज से आप अच्छी मीठी प्यारी नींद सोएंगे। ये भविष्यवाणी आपके जीवन के ऊपर।
और वो वाली घोषणा मम्मी ने और मैंने भी मम्मी के लिए रिसीव किया। और उस दिन जब हम घर गए तो 2-3 दिन भी होता रहा लगातार। फिर मम्मी मेरे को बोलने लगी कि ये मेरे साथ क्यों हो रहा है, मैंने रिसीव किया तब भी मेरे साथ ऐसा हो रहा है। फिर मैंने बोला मम्मी कि परमेश्वर सच्चा है और शैतान झूठा है, तू प्रार्थना कर कि मैं इस स्पिरिट से आज़ाद हो चुकी हूँ। और सच में उस दिन 2 दिन बाद ये स्पिरिट जा चुकी थी और उस दिन के बाद कभी भी ऐसा नहीं हुआ। यस।
आपके विश्वास के द्वारा मैंने क्या सिखाया था, लोग चंगाई पाते हैं आपके फेथ के द्वारा। इसीलिए मैंने कहा नेगेटिव लोगों की कभी मत सुनो, नेगेटिव लोगों में कभी मत बैठो, वो आपको नेगेटिव करते जाएंगे और शैतान उनके द्वारा आपके विश्वास को कमजोर करता जाएगा। 18 जुलाई को भविष्यवाणी हुई और आज 18 अगस्त भी निकल चुका है और अगस्त खत्म होने वाला है, एक महीने से ज्यादा हो चुका है। अब ये बहन बिल्कुल फ्री है इस बिस्तर पर बाथरूम 45 साल से आने वाली दुष्ट आत्मा से यीशु के नाम में। जोर से तारीफ करो परमेश्वर की और रिसीव करो अपनी डिलीवरेंस यीशु के नाम में। रिसीव करो आपका केस हल हो यीशु के नाम में। इनकी प्रॉब्लम बाथरूम थी, आपकी जो भी प्रॉब्लम है आप फ्री हो जाओ यीशु के नाम में। यीशु के नाम में मांगते बोलो आमीन, आमीन।
यदि आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप YouTube पर जाकर AmritSandhu Ministries सर्च करें, हमारे वीडियोस को देखें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें।
आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं ताकि आप परमेश्वर के दास PastorAmritSandhu जी द्वारा दिए गए वचनों, प्रार्थनाओं और प्रॉफिटिक वर्ड्स को ग्रहण कर सकते हैं।
आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें, क्योंकि हमारे आत्मिक पिता PastorAmritSandhu जी का यह विज़न है कि हम आने वाले दिनों में हर एक माध्यम के द्वारा लोगों को परमेश्वर के वचनों से भरेंगे और परमेश्वर के नाम को ऊंचा करेंगे।
इसलिए आप हमें YouTube पर सब्सक्राइब, Facebook पर लाइक और Instagram पर फॉलो करें ताकि आपको आने वाली हर एक अपडेट का पता चल सके। सभी को जय मसीह की। प्रभु आप सबको आशीष दे।